अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आप सब कैसे हैं? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब बिल्कुल ठीक होंगे। जैसा कि स्टूडेंट्स कल हमने इसम की तारीफ़ पढ़ी थी, तो मेरा आपसे सवाल है सब बच्चों से कि इसम क्या है। सब बच्चों ने मुझे इसम की तारीफ़ सुनानी है, ठीक है। आप जब भी मेरी आप रिकॉर्डिंग सुनेंगे तो आपने सबसे पहले मुझे इसम की तारीफ़ क्या है इसका आंसर सब ने मुझे सेंड करना है। चलें स्टूडेंट्स, अब हम अगला काम अपना करते हैं। आज हमने करना है इसम की इकसाम। इसम की दो इकसाम हैं, इसमें नकरा, इसमें मारफा, ठीक है। इसम की तो हमने तारीफ़ पढ़ ली कि इसम की तारीफ़ क्या है, किसी भी चीज़, शख्स, जगह, जानवर, परिंदा के नाम को इसम कहते हैं। अब आगे इसम की कितनी इकसाम हैं? इसम के आगे दो इकसाम हैं। कौन कौन सी? इसमें नकरा, इसमें मारफा। इसमें नकरा बच्चों कहते हैं किसी भी आम चीज़, जगह, शख्स, परिंदा, जानवर के नाम को इसमें नकरा कहते हैं। मसलन लड़का, पहाड़, स्कूल, सब्ज़ी वगैरह। लड़का अब क्या है, अब लड़का एक थोड़ी होता है, लड़के तो बहुत ज़्यादा होते हैं। पहाड़ एक थोड़ी होता है, पहाड़ भी बहुत ज़्यादा होते हैं। स्कूल एक थोड़ी होता है, स्कूल भी बहुत ज़्यादा होते हैं। सब्ज़ी एक थोड़ी होती है, बहुत ज़्यादा सब्ज़ी होती है। मतलब ये आम चीज़ें हैं, ठीक है। इस इन आम चीज़ों को क्या कहेंगे? इसमें नकरा। इसमें मारफा बच्चों कहते हैं, इसमें मारफा कोई ख़ास नाम, ठीक है। इसमें मारफा किसे कहते हैं? किसी ख़ास नाम को, किसी ख़ास चीज़ को, किसी ख़ास जगह, शख्स, परिंदे या जानवर को इसमें मारफा कहते हैं। मतलब अकबर, अकबर एक ख़ास नाम है ना, ये अकबर हर किसी का नाम थोड़ी होता है। अल्लामा इकबाल, ये भी एक ख़ास नाम है। केटू का पहाड़, अब केटू का पहाड़ हर जगह थोड़ी होते हैं, ये तो केटू का पहाड़ एक जगह है, ठीक है। नेशनल स्कूल, नेशनल स्कूल हर स्कूल का नाम जिस तरह नेशनल स्कूल नहीं है, जिस तरह प्रोग्रेसिव स्कूल हो गया, पब्लिक स्कूल हो गया, मतलब अलग अलग स्कूल्स के नाम होते हैं ना। इस तरह नेशनल स्कूल एक स्कूल है, मतलब ये ख़ास स्कूल का नाम है। भिंडी, अब हर सब्ज़ी का नाम भिंडी तो है नहीं, भिंडी एक सब्ज़ी है, मतलब ये क्या है, ये ख़ास चीज़ है, ख़ास चीज़ सब्ज़ी का नाम है, ठीक है। इसे क्या कहते हैं? इसमें मारफा। इसमें नकरा किसे कहते हैं? किसी आम चीज़, जगह, शख्स, परिंदे या जानवर को इस इसमें नकरा कहते हैं। इसमें मारफा किसी ख़ास नाम, जगह, शख्स, परिंदे या जानवर को इसमें मारफा कहते हैं। अब नीचे बच्चों आपके सामने कुछ एग्जाम्पल्स है, तस्वीर देखकर दुरुस्त इसमें नकरा का इस्तेमाल करते हुए खाली जगह पुर करें। वो ऊंचा है डैश है, दरख्त क्या होता है? ऊंचा होता है ना, तो क्या लिखना है? वो ऊंचा दरख्त है।
ये तेज़ चलती है। तेज़ क्या चलती है? गाड़ी। ये गाड़ी तेज़ चलती है। ये डैश मीठा है। मीठा क्या है? अनार मीठा है। डैश ने दूध पी लिया। किसने दूध पी लिया? बिल्ली ने दूध पी पी लिया। ये बड़ा डैश है। बड़ा क्या है? घर। मतलब दरख्त भी एक आम चीज़ है, गाड़ी भी आम है, अनार भी आम आम है, बिल्ली भी एक आम चीज़ है और घर भी एक आम चीज़ है, ठीक है? सामने दिए गए इसमें मारफा की मदद से जुमले मुकम्मल कीजिए। डैश किताब है। ये उर्दू की किताब है। अब उर्दू की एक ही किताब होती है ना, अब सारी किताबों के नाम उर्दू थोड़ी होता है। ज़हीन, ये ज़हीन डैश ज़हीन लड़का है। अली ज़हीन लड़का है। अब अली एक इंसान है, ठीक है, एक लड़का है अली, वो ज़हीन लड़का है, ठीक है। डैश दिन को रोशनी देता है, सूरज दिन को रोशनी देता है। अब सूरज एक ही है, अब सूरज दो या तीन थोड़ी हैं, ठीक है। मुझे फलों में आम पसंद है। अब फलों में से आम पसंद है। आम क्या है? ये एक फल है, ठीक है। अब जिस तरह हर फल का नाम आम नहीं है, ये एक स्पेशल फल है आम। मुझे फलों में आम पसंद है। मेरा नाम नदीम है। जिस यहाँ पे आप अपना नाम भी लिख सकते हो। मेरा नाम निमरा है, मेरा नाम साइमा है, मेरा नाम समिया है, मेरा नाम नूर है। मतलब ये क्या है? ये एक ख़ास इंसान का नाम है। क्या है? मेरा नाम नदीम है। बच्चों, आप लोगों ने इसमें की इकसाम अपनी कॉपी पे लिखनी है। इस सम नकरा की अलग से डेफिनेशन लिखनी है, उसकी मिसाल, इसमें मारफा की अलग डेफिनेशन लिखनी है, उसकी मिसाल। आपने यहाँ तक अपनी नीट कॉपीज़ पे होमवर्क करना है और इसको बहुत अच्छे तरीके से याद भी करना है। मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब मेरी बात पे अमल करेंगे और किसी भी जगह पे अगर आपको कोई मुश्किल दरपेश आती है तो सो आप मुझसे फ़ौरन कांटेक्ट कीजिएगा, मैं आपकी हेल्प करूँगी। और अगर मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब मेरी बात पे अमल करेंगे और बहुत अच्छा घर में बैठ कर पढ़ेंगे। और स्टे होम स्टे सेफ़। शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।